प्यारे बच्चों, नमस्कार। Hindi विषय में बारहवीं कक्षा में हम पढ़ रहे थे गद्य भाग, और गद्य भाग में प्यारे बच्चों हम अंतिम पाठ पर आ रहे थे और अंतिम पाठ हमारा जो है श्रम विभाजन और जाति प्रथा। प्यारे बच्चों, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर द्वारा रचित यह पाठ, इसमें बताया गया है कि किस तरह से बाबा साहब ने अपने विचार देश के प्रति समर्पित किए हैं। यानी कि उनका मानना है कि यदि देश का उत्थान करना है, देश को आगे बढ़ाना है, तो हमें इस प्रकार की विचारधारा को अपनाना पड़ेगा। प्यारे बच्चों, यह पाठ आपको हमने बताया था उनके एनिहिलेशन ऑफ कास्ट जो 1936 में प्रकाशित हुआ था भाषण, उससे लिया गया है। उनकी काफ़ी रचनाएँ हैं। बाबा साहब ने देश विदेश में पढ़ाई की और संविधान निर्मात्री सभा के एक बहुत बड़े सदस्य के रूप में उन्होंने काम किया। आज हमारा जो संविधान है, जो संविधान पर हमारा देश चल रहा है, उस पर उनका बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है। प्यारे बच्चों, हम आ रहे थे, हमने बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के बारे में इससे पहले वीडियो में हमने पढ़ा था। इससे पहले वीडियो में हमने बाबा साहब के बारे में पूरी जानकारी ली थी कि उनकी विचारधारा, उनकी भावनाएं किस प्रकार की थी। और इसके बाद हम आ गए यहाँ पर कि पाठ का सार पढ़ने के लिए हम तैयार हो गए थे। हमारा वीडियो इससे पहले यहाँ तक बना था। प्यारे बच्चों, यहाँ से हम शुरू करते हैं। पाठ का सार है, पाठ का निष्कर्ष है, निचोड़ है, इसमें सारी बातें आ जाती हैं। ये पूरा पाठ उन्होंने ये 10-12 पंक्तियों में बंद कर दिया है। एनसीईआरटी में बहुत ही महत्वपूर्ण पाठ है। परीक्षा में कई बार इसमें से अपठित गद्यांश, सॉरी पठित गद्यांश आते रहते हैं, प्रश्न भी आते हैं, इम्पोर्टेंट पाठ है। लेकिन थोड़ा सा ध्यानपूर्वक यदि हम इस बात को समझ लें तो यह पाठ हमारे लिए कोई दिक्कत नहीं है, किसी प्रकार की दिक्कत नहीं देता है। तो प्यारे बच्चों, इसको देखते हैं। यहाँ प्रस्तुत पाठ आम्बेडकर के विख्यात भाषण annihilation of caste, annihilation of caste उन्नीस सौ छत्तीस के ललई सिंह के द्वारा प्रकाशित किया गया था। यानी कि प्रस्तुत यह आंबेडकर के विख्यात भाषण एनिहिलेशन ऑफ कास्ट 1936 के ललई सिंह यादव द्वारा कृत हिंदी रूपांतर जाति भेद का उच्छेद के दो प्रकरणों के तौर पर है। यह भाषण जाति पाति तोड़क मंडल, जाति पाति को तोड़ने वाले मंडल लाहौर के वार्षिक सम्मेलन, लाहौर के वार्षिक सम्मेलन सन 1936 के अध्यक्षीय भाषण के रूप में जब उन्होंने अध्यक्षता संभाली उस उसके समय में यह अध्यक्षीय भाषण के रूप में तैयार किया गया था। प्रस्तुत परंतु इनकी क्रांतिकारी दृष्टि से आयोजकों का पूर्ण सहमति न बन सकने के कारण सम्मेलन को ही स्थगित हो गया और यह पढ़ा न जा सका ये भाषण उनका। बाद में अंबेडकर ने इसे स्वतंत्र पुस्तिका के रूप में, एक स्वतंत्र रच पुस्तिका के रूप में, पुस्तक के रूप में प्रकाशित कर वितरित किया, जो पर्याप्त लोकप्रियता हुई, लोकप्रिय हुई, बहुत ज़्यादा उसको लोकप्रियता मिली। उनके अनुसार समानता, स्वतंत्रता व बंधुता, तीनों चीजें, समानता, स्वतंत्रता और बंधुता, मित्रता, ये तीनों तत्व आदर्श समाज में अनिवार्य हैं। उन्होंने बताया कि एक यदि आप आदर्श समाज की कल्पना कर रहे हो, आदर्श समाज स्थापित करना चाहते हो, तो ये तीनों चीजें होनी जरूरी है। समानता होनी चाहिए, स्वतंत्रता होनी चाहिए और बंधुत्व होनी चाहिए, जिससे लोकतंत्र, सामूहिक जीवनचर्या का एक रीति समाज। देखो ये रीति कैसे लिखा जाता है, रीति का एक काफी बार लिखना पड़ता है एक पेपर में। रीति तथा समाज के सम्मिलित अनुभवों के आदान प्रदान की प्रक्रिया के अर्थ तक भी पहुंचे। यहाँ प्रस्तुत पाठ उक्त पुस्तिका के प्रतिनिधि प्रकरण है, उसका एक छोटा सा हिस्सा है। आज के जाति मजहब आधारित विषाक्त सामाजिक राजनीतिक विष से भरा हुआ, जहर से भरा हुआ, जाति मजहब आदि विष से भरा हुआ सामाजिक राजनीतिक माहौल में इसकी प्रासंगिकता और बढ़ गई है। इसका महत्व आज के समय में और ज़्यादा बढ़ गया है। प्यारे बच्चों, हम वैसे तो जाति पाति की बातें नहीं करते, लेकिन राजनीतिक क्षेत्र में ये जाति पाति की बातें ज़्यादा चल जाती हैं। तो इस प्रकार से हम यहाँ से हमारा पाठ पूरा होता है और यहाँ पढ़ते हैं श्रम विभाजन और जाति प्रथा। श्रम विभाजन और जाति प्रथा, श्रम मेहनत का विभाजन और जाति प्रथा।
पहला ही पैरा प्यारे बच्चों आपके लिए एक पठित गद्यांश बनता है प्रश्न छांटने के लिए। यहाँ से यह विडंबना की भी की बात है कि इस युग में भी जातिवाद के पोषकों की कमी नहीं है। बाबा साहब ने कहा कि विडंबना और ये दुर्भाग्य इस बात पर है कि आज भी ऐसे लोग विराजमान हैं जो जातिवाद के बढ़ाने की, पोषकों की, उसे पोषण देने की, उन्हें बढ़ाने की, ऊपर तक ले जाने की कमी नहीं है। आज ऐसे लोग हैं। उन्होंने बताया इसके पोषक कई आधारों पर इसका समर्थन करते हैं। इसको बढ़ाने वाले पोषक जो लोग हैं कई तरह से इसका जो है समर्थन करते हैं। समर्थन का एक आधार यह कहा जाता है कि आधुनिक सभ्य समाज, क्या क्या देखो ये प्रश्न बनेगा आपके लिए कि किस तरह से पोषकों ने उसके बढ़ाने के लिए क्या क्या तर्क दिए, प्रश्न बनेगा आपके लिए। तो यहां पर देखिए, आधुनिक सभ्य समाज कार्य कुशलता के लिए श्रम विभाजन को आवश्यक मानता है। सभ्य समाज कार्य कुशलता, उनके अंदर कार्य की कुशलता है, इसलिए श्रम विभाजन को आवश्यक मानता है। क्योंकि जाति प्रथा भी श्रम विभाजन का ही दूसरा रूप है। सही बात है। पहले समय में हम जो जातियां थी, जो जाति के अनुसार ही तो हम अपना धंधा करते थे, दूसरा रूप है, दोनों एक दूसरे के पर्याय है, इसलिए इनमें कोई बुराई नहीं है। पोषकों का कहना है कि इसे अपनाना चाहिए, इसमें कोई बुराई नहीं है। इस तर्क के संबंध में पहली बात तो यही आपत्तिजनक है, यहीं पर ही समस्या पैदा हो गई कि जाति प्रथा श्रम विभाजन के साथ साथ श्रमिक विभाजन का भी रूप लिए हुए है। श्रमिक विभाजन यानी कि मजदूर मेहनतकश लोगों को भी बांट देती है, श्रमिक श्रम को नहीं बांटती है, श्रमिकों को भी बांट देती है। श्रम विभाजन निश्चय ही सभ्य समाज की आवश्यकता है। श्रम विभाजन निश्चय रूप से सभ्य समाज की आज के समय में कहता है जरूरत, परंतु किसी भी सभ्य समाज में श्रम विभाजन की व्यवस्था श्रमिकों का विभिन्न वर्गों में अस्वाभाविक विभाजन नहीं करती। अस्वाभाविक का मतलब सही तरीके से नहीं करती है, यानी कि बिल्कुल स्वाभाविक रूप में तो करे तो ठीक है, लेकिन अस्वाभाविक विभाजन उनका तरीके से विभाजन नहीं हो पाता। कहने का मतलब है भारत की जाति प्रथा की एक विशेष यह है कि श्रमिकों का अस्वाभाविक विभाजन ही नहीं करती, बल्कि बल्कि विभाजित विभिन्न वर्गों को एक दूसरे की अपेक्षा ऊंच नीच भी करार देती है। यानी कि धंधे के आधार पर ऊंचा नीचा बताया जाता है, जो कि विश्व में किसी भी समाज में ऐसा नहीं पाया जाता है। बाबा साहब ने कहा कि विश्व के किसी भी समाज में ऐसा नहीं है। तो यहाँ पर ये पैरा है प्यारे बच्चों, और इस पैरे में से जैसे प्रश्न बनते हैं, जैसे पहला प्रश्न है, किस बात की विडंबना, किस बात को विडंबना कहा जाता है? जैसे कि ऊपर कहा है, किस बात को लेकर विडंबना कहा जाता है? देखो, लेखक ने इस बात को विडंबना कहा है कि आज के जागृत युग में भी कुछ लोग जातिवाद के समर्थक और पोषक बने हुए हैं, उसे बढ़ाना चाहते हैं। वे कार्य कुशलता के लिए इसे आवश्यक मानते हैं। कार्य कुशलता के लिए, आखिर कार्य कुशलता कुछ जाति लोग वा, वादी लोगों के अंदर ही होती है, बाकी लोगों में नहीं होती है, उनका मानना है ये। इसके बाद इसका दूसरा प्रश्न है, लोग जातिवाद का पोषण किस कारण करते हैं? इस पैरे में से किस कारण से करते हैं, ये आपके लिए प्रश्न है। तो प्यारे बच्चों, लोग जातिवाद को जातिवाद को कार्य कुशलता के लिए अनिवार्य मानते हैं, जरूरी मानते हैं, और उसको जरूरी मानने के साथ साथ उसको जरूरी मानते हैं तथा कहता है कि जरूरी मानने के साथ साथ देखो यह कर्म का विभाजन करती है। यह विभाजन सभ्य समाज के लिए उन्होंने समझाया, आवश्यक बताया। इसमें अगला प्रश्न है कि श्रम विभाजन किसे कहते हैं, इसका क्या औचित्य है? देखो, श्रम विभाजन का अर्थ है मानवोपयोगी, मानव के उपयोगी कार्यों का वर्गीकरण करना, उनका वर्गीकरण करना। प्रत्येक कार्य की कुशलता से करने के लिए काम धंधों को बांट लेना आवश्यक है। कोई खेती करे, कोई मजदूरी करे, कोई फैक्ट्री चलाए, कोई पढ़ाई, चिकित्सा आदि करे, ऐसा करने से हर काम में कुशलता आती है। जैसे अगला प्रश्न है इसका कि जाति प्रथा बुराई क्यों है? देखो, जाति प्रथा एक बहुत बड़ी बुराई है। कारण यह है कि श्रम विभाजन के साथ साथ वह श्रमिकों का भी विभाजन करती है।
मजदूरों को भी बांट देती है। यह यह मनुष्य को जन्म से ही किसी काम धंधे से बांध देती है। इसके कारण मनुष्य अपनी रुचि और क्षमता के अनुसार काम का चुनाव नहीं कर पाता। उसे जो काम पैतृक संपत्ति पैतृकता से मिला है, जो पूर्वजों से मिला है, उसे स्वीकार करना होता है। उसकी यह मजबूरी होती है कि उसे स्वीकार करना होता है। तो इस तरह से प्यारे बच्चों, इसमें से प्रश्न छांटने हैं आप लोगों को, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न बनते हैं। इसके बाद में हम प्रश्न और भी बनते हैं, जैसे कि आपके लिए प्रश्न तो और भी बन सकते हैं। श्रम विभाजन और श्रमिक विभाजन का अंतर स्पष्ट कीजिए। श्रम विभाजन और श्रमिक विभाजन को, श्रम विभाजन का अर्थ है अलग अलग पेशों का वर्गीकरण करना, वह स्वाभाविक है। श्रमिक विभाजन श्रमिकों का वर्ग बनाता है, ये लोगों को जन्म से ही किसी काम धंधे में जोड़ देता है तथा ऊंच नीच का भेदभाव बीच में बहुत बड़ी दीवार खड़ी कर देता है। सबसे बड़ी समस्या है इस प्रकार से। और प्यारे बच्चों, इसके बाद में प्रश्न है, भारत में इसी पैरे में से है, भारत में श्रमिकों का अस्वाभाविक विभाजन है कैसे? आप कैसे बताएंगे कि अस्वाभाविक विभाजन है? देखिए, श्रमिकों का स्वाभाविक विभाजन तब होता है जब सभी श्रमिकों को अपनी रुचि और स्वभाव के अनुसार काम धंधा ढूंढने की छूट मिले। सही से काम धंधा ढूंढने की छूट मिलनी चाहिए। हमारे यहाँ भारत में नहीं है ऐसा। हमारे तो यहाँ पर जो हमारे पूर्वज धंधा करते आ रहे हैं उसी पर ही रहना पड़ता है। परंतु यदि जन्म और वंश परंपरा के अनुसार किसी को खास वर्ग या श्रमिक बनाने को मजबूर किया जाए तो यह श्रमिक विभाजन अस्वाभाविक ही कहलाएगा। भारत में जन्म से ही जातियां और कर्म तय कर दिए जाते हैं। इस प्रकार से ये प्रश्न है। और प्यारे बच्चों, इसके बाद में प्रश्न तो और भी है, भारत में ऐसी कौन सी व्यवस्था है जो सारे विश्व से अलग है? भाई जात, जाति प्रथा और जाति प्रथा जन्म के आधार पर भी किसी काम धंधा तय करना और उन्हें ऊंच नीच सिद्ध करना, ऐसी व्यवस्था हमारे लिए बहुत ही विडंबना है, दुर्भाग्य बन जाता है ऐसा। और लेखक ने बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने बताया कि ऐसा कहीं किसी और देश में नहीं है। तो आगे चलते हैं हम प्यारे बच्चों। देखिए, जाति प्रथा को यदि श्रम विभाजन का मान लिया जाए, ये प्रश्न बनेगा आपके लिए, जाति प्रथा को यदि श्रम विभाजन मान लिया जाए तो यह स्वाभाविक विभाजन नहीं है।
स्वाभाविक विभाजन नहीं है, क्योंकि यह मनुष्य की रुचि पर आधारित नहीं है। उसे जबरदस्ती ये धंधा दिया गया है, उसकी कुशलता उसमें नहीं है। कुशल व्यक्ति या सक्षम श्रमिक समाज का निर्माण करने के लिए यह आवश्यक है, जरूरी है कि हम व्यक्तियों को क्षमता इस सीमा तक विकसित करें जिससे वह अपना पेशा या कार्य का चुनाव स्वयं करे। जैसे कि उदाहरण के लिए आपको कोई कार्य आपके पिता दादाजी करते आए हैं और उस कार्य में आपकी रुचि नहीं है और आपको ज़बरदस्ती वो धंधा दिया जाता है, तो आप बताइए बेरोजगारी बढ़ेगी कि नहीं, कार्य कुशलता कम होगी कि नहीं होगी? वह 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 बच्चा, वह युवा उस कार्य में जब रुचि ही नहीं है तो वह आगे भी नहीं बढ़ पाएगा। इसलिए ज़रूरी है कि युवाओं को उनकी विचारधारा के अनुकूल, उनके उनके अनुसार जो कार्य है वह दिया जाना चाहिए। इसके बाद में है कि हम व्यक्तियों की क्षमता इस सीमा तक विकसित करें जिससे वह पता पेशा कार्य का चुनाव स्वयं कर सके। इस सिद्धांत के विपरीत जाति प्रथा को दूषित सिद्धांत, बुरा सिद्धांत यह है कि इससे मनुष्य के प्रशिक्षण अथवा उसकी निजी क्षमता का विचार किए बिना, उसकी निजी क्षमता का विचार किए बिना दूसरे ही दृष्टिकोण जैसे माता-पिता के सामाजिक स्तर के अनुसार पहले से ही, अर्थात गर्भधारण के समय से ही मनुष्य का पेशा निर्धारित कर दिया जाता है। सच्ची बात है, जिनके पिता दादा जो करते आ रहे हैं वही तो उसका बच्चा करता है। उसके लिए यह उनके गर्भ में ही ये धंधा उसके लिए जो है निश्चित कर दिया जाता है कि आने वाले समय में इस बच्चे को ये कार्य करना पड़ेगा, चाहे उसकी उसमें रुचि हो या नहीं हो। तो इस प्रकार से प्यारे बच्चों, अगला जो पैरा आ रहा है ये आपके लिए प्रश्न छांटने के लिए बनता है। जाति प्रथा पेशे का दोषपूर्ण पूर्व निर्धारण ही नहीं करती। अगली बात क्या बताई? जाति प्रथा पेशे का दोषपूर्ण, जो उसका धंधा होता है, पेशा होता है, उसका दोषपूर्ण पूर्व निर्धारित नहीं करती, बल्कि मनुष्य की जीवन भर के लिए कैसे पेशे में बाँध भी देती है, भले ही पेशा अनुयुक्त, अनुपयुक्त अनुपयुक्त या अपर्याप्त होने के कारण वह भूखों मर जाए, उसे भूखा मर जाए, उसे स्वीकार करना होता है। युवा को चाहे रुचि हो चाहे मत हो, उसको वह स्वीकार करना होगा, चाहे बेशक उसे सारी उम्र भर भूखा मरना पड़े। आधुनिक युग में यह स्थिति प्राय आती है, क्योंकि उद्योग धंधों की, उद्योग धंधों की प्रक्रिया वह तकनीक में निरंतर विकास और कभी-कभी अकस्मात परिवर्तन हो जाता है। कभी-कभी जो है ना तकनीकी के कारण थोड़ा सा बदलाव आ जाता है और उसका परिणाम बड़े सकारात्मक हमको मिलते हैं। तो इस प्रकार से जिसके कारण मनुष्य को अपना पेशा बदलने की आवश्यकता पड़ सकती है। और यदि प्रतिकूल परिस्थितियों में भी, प्रतिकूल परिस्थितियों में भी मनुष्य को अपना पेशा बदलने की स्वतंत्रता न हो तो इसके लिए भूखों मरने के अलावा क्या चारा रह जाता है। उसके लिए कोई संसाधन काम नहीं करता। यानी कि यदि पेशा नहीं बदल सकता तो फिर वह भूखा ही मरेगा, यह निश्चित है। उसके लिए भूखों मरने के अलावा क्या चारा रह जाता है। हिंदू धर्म की जाति प्रथा किसी भी व्यक्ति को ऐसा पेशा चुनने की अनुमति नहीं देती, यानी कि जिस जाति से संबंध है वह वही धंधा करता है, वही कार्य करता है, उसे स्वीकार करना पड़ेगा, चाहे उसकी रुचि हो या न हो, बेशक उसे भूखा मरना पड़े। जो उसका पैतृक पेशा न हो, भले ही वह उसमें पारंगत हो, पारंगत हो, उसकी रुचि हो, चाहे उसका जज्बा जुनून हो, इस प्रकार पेशा परिवर्तन की अनुमति न देकर, पेशा परिवर्तन की अनुमति न देकर जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का एक प्रमुख कारण, प्रमुख व प्रत्यक्ष कारण बनी हुई है। तो प्यारे बच्चों, ये पैरा एक तो प्रश्न छांटने के लिए है और ये किसमें से सबसे बड़ा प्रश्न बनता है कि बेरोजगारी का एक प्रमुख कारण जो है धंधा, जाति प्रथा, जाति प्रथा बेरोजगारी का एक प्रमुख कारण, प्रत्यक्ष कारण क्यों बताया गया है। आपको पता चल गया यहाँ पर जाति प्रथा जो है उसे उस उस युवा को जो उसकी रुचि नहीं है और उसे जो पेशा दिया जाता है वह स्वीकार करना पड़ता है। इस कारण से, इस कारण से जाति प्रथा उसके लिए एक सम, एक समस्या, वह धंधा उसके लिए समस्या और वह, वह प्रमुख रूप से बहुत बेरोजगारी के कारण दुखी हो जाता है। तो प्यारे बच्चों, इस प्रकार से हमारे यहाँ तक हमने पढ़ा है। इस पाठ को ध्यानपूर्वक पढ़ें, अपनी कॉपी साथ साथ बनाते रहें, सुंदर सुंदर लिखाई करते रहें, आपके लिए बहुत ज़रूरी है। धन्यवाद, नमस्कार आपको।